नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। आज इस वीडियो में मैं आपको winter vegetables कैसे ग्रो करते हैं और कैसे उनकी सारी मिट्टी वगैरह तैयार करनी है वो सब बताऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए गार्डन सॉइल और कोकोपीट लिया है मैंने, गोबर की खाद ली है और सरसों की खली ली है। आप कोकोपीट की जगह आप बालू रेत है तो बहुत अच्छी बात है, वो भी यूज़ कर सकते हैं। और ये मैंने कुछ नारियल के छिलके लिए हैं जो मैं अगर आप container में ग्रो करेंगे तो वहाँ पे हम उसको नीचे उसको बिछाएंगे। और गोबर की खाद की जगह आप वर्मी कंपोस्ट का भी यूज़ कर सकते हैं। ये कोकोनट जो छिलके हैं उनको छोड़ के बाकी सब कुछ अभी हम इकट्ठा मिक्स करेंगे। तो ये मैंने सब कुछ मिक्स कर लिया है। अब हम जो सरसों की खली है उसको सारी ये मिट्टी के ऊपर स्प्रेड कर देंगे। तो ये मैंने बिछाई इसलिए है कि इसको मिक्स करना इजी हो, इसकी जगह आप नीम की खली भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैंने एक container ले लिया है। ये एक टूटा हुआ वॉश बेसिन था मेरे पास, सिंक थी किचन की, तो वो क्रैक हो चुका था और किसी काम का नहीं था। नीचे इसमें बहुत काफ़ी बड़ा होल होता है, इसलिए मैंने टाइल का एक टुकड़ा रख दिया है। और अब मैंने नीचे पत्ते और नारियल के छिलके रखे हैं। अब उनके ऊपर मिट्टी डाल दी है। ये एक प्लास्टिक का कैन था जिसको मैंने ऊपर से कट करके उसको भी सेम ऐसे ही नीचे काफ़ी सारे छेद करके और मिट्टी डाल दी है। अब इसमें हल्दी इसलिए डाली है क्योंकि वो एक एंटी बैक्टीरियल का काम करेगी और एंटी फंगल प्रॉपर्टी भी होती है उसमें, कि अगर मिट्टी में कोई कीड़ा वगैरह है जो पौधों को नुकसान पहुंचाएगा तो उससे वो सब ठीक हो जाता है हल्दी डालने से। तो ये अच्छी तरह से हम मिट्टी को स्प्रेड कर देंगे। और दूसरा भी जो container है, सिंक है, उसको भी मैंने भर लिया है मिट्टी से। अब इनके ऊपर मैं थोड़ी सी कोकोपीट डालूंगी ताकि, क्योंकि इसमें मैं लगाऊंगी शलगम और धनिया, तो क्योंकि उनके बीज बहुत छोटे होते हैं और पानी देने के बाद मिट्टी थोड़ी ड्राई हो जाती है बाद में और हार्ड हो जाती है, तो वो कई बार जर्मिनेट नहीं कर पाते, इसलिए कोकोपीट हम डाल देंगे थोड़ी सी ऊपर भी ताकि उनको जर्मिनेशन में हेल्प मिल सके। और ये एक और भी काम करेगी कि जब हम पानी डालेंगे तो थोड़ी नमी को बरकरार रखेगी। अब मैं प्लास्टिक के container में शलगम लगाऊंगी। तो ये हाइब्रिड वैरायटी के शलगम हैं, उनके बीज काफ़ी छोटे सरसों के दाने जितने होते हैं। तो ये मैंने छोटे छोटे यहाँ पे उंगली, एक उंगली को दबाकर उसमें छेद कर लिया है मिट्टी में। तो एक एक दो दो बीज आप डाल दें तो बाद में जो भी अच्छा जो सैपलिंग निकलेगा उसको आप रख लें और कमज़ोर वाले को निकाल दें। और ये मैं हाइब्रिड वैरायटी का ही धनिया ग्रो करूँगी। ये पहले पीछे से ही जो पैकेट है वो टूटे हुए बीज आते हैं तो वही हम लगाएंगे। साबुत बीज कभी ना लगाएं क्योंकि वो ग्रो नहीं करते। अगर आप घर का धनिया भी इस्तेमाल कर रहे हैं जो आप ग्रोसरी की शॉप से लेकर आते हैं तो उसे भी पहले आप थोड़ा सा तोड़ लें। जब दो पार्ट्स में स्प्लिट होगा वही वाला धनिया जो है वो जर्मिनेट हो पाएगा।
तो अब ये ढक दिया है मैंने मिट्टी से और इसमें मैं हल्के हाथों से आपके पास स्प्रे करने के लिए जो पाइप आती है वो है तो बहुत बेहतर है, नहीं तो आप इस तरह से भी बॉटल के ढक्कन में छेद करके पानी दे सकते हैं। तो हल्का पानी दें ताकि जो बीज हैं वो अपनी जगह से हिल ना जाएँ। और अभी मैं कुछ प्लास्टिक की बाल्टियाँ हैं उनमें भी ग्रो करूँगी। तो ये प्लास्टिक की बाल्टी में मैंने इतने सारे छेद कर लिए हैं। अब नीचे पत्ते और नारियल के छिलके जो हैं उनको बिछा लूँगी। ये इसलिए बिछाए जा रहे हैं कि सारी मिट्टी जो है वो पानी देते वक्त निकल ना जाए। तो इसमें मैं करूँगी गाजर को ग्रो और एक दूसरा container है वो भी प्लास्टिक का है, उसमें मैं आलू ग्रो करूँगी। तो ये हमारे पास वो गाजर का बीज है, बिल्कुल जीरे जैसा लगता है छोटा छोटा और ये आलू, ये वही आलू हम यूज़ करेंगे जिसमें इस तरह से आइस बनी हो। और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। इस वीडियो का मैं सेकंड पार्ट भी लाऊंगी जिसमें हम आपको अपडेट देंगे कि कौन सी वेजिटेबल्स ग्रो हुई और कौन सी नहीं। तो इस तरह से आलू की जो आइज़ हैं उनको ऊपर रख के और बिल्कुल थोड़ा सा ही, हमें ज़्यादा नीचे नहीं दबाना, तो इस तरह से मिट्टी से ढक देंगे। ध्यान रखें कि आइज़ जो हैं उसकी वो ऊपर की तरफ रखें आप। और ये गाजर के बीज हैं, इसको आप एक एक करके ना लगाएं क्योंकि मैंने पहले ऐसे किया था तो वो ग्रो नहीं हुए थे। इसी तरह से आप स्प्रिंकल कर दें जहाँ पे भी लगा रहे हैं। और और गाजर के लिए जो सॉइल है वो काफ़ी वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए। तो इस तरह से वो सारे स्प्रिंकल कर दें। सभी तो जर्मिनेट शायद ना हों, लेकिन उसमें से कुछ जो हैं वो जर्मिनेट हो जाएंगे और बाद में आप उनको अलग कर सकते हैं। जो हेल्दी वाले बीज होंगे या सैपलिंग्स होंगे उनको रख के जो कमज़ोर वाले होंगे उनको आप निकाल सकते हैं। तो अब मैं कोकोपीट की भी एक लेयर इस पर डाल दूँगी ताकि जो पानी देने के बाद इसमें नमी है वो बरकरार रहे और जो छोटे से बीज हैं उनको जर्मिनेशन में भी ज़्यादा दिक्कत ना हो और वो इजीली बाहर आ सके। तो अब इसमें भी हमें पानी देना है। तो इन कंटेनर्स को आप किसी शेडी एरिया में रखें जब तक कि बीज बाहर ना आ जाए। I hope आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। इस वीडियो का सेकंड पार्ट भी मैं जल्द ही बनाऊंगी जब प्लांट्स जो है वो बाहर आ जाए।